असलाम लेकूम आज हम स्टार्ट करेंगे कम्प्यूटर एजुकेशन ग्रेड शिक्स यह हमारे पास पंजाब करीकलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लौहार आज हमने चप्टर नमबर वन स्टार्ट करना है कम्प्यूटर साइंस का जिसका नाम है इंट्रोड़क्शन टू कम्प्यूटर यह इसकी कुछ लर्निंग आउटकम्स है और आज हमने देखना है वाट इस कम्प्यूटर पर चलने वाली डिवाइस या मशीन है जो के यूजर से इन्पुट लेती है रहाँ डेटा पर काम करती है उसको प्रासेस करती है और फाइनली जो है वो आउटपुट जो है वो शो कर देती है जो के मिनिंगफुल इन्फॉर्मेशन होती है इसको आप बाद में यूजर करने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं इस डाइग्राम में देखें डाटा एजा इन्पुट जूजर हो रहा है कम्पुटर का प्रोसेसर उस पे कुछ प्रोसेसिंग कर रहा है और वो इन्फॉर्मेशन हमें अजर रिजल्ट शो हो रही है इसके इलावा हमारे पास जो है वो स्टोरिज भी ऑप्चिनल है अगर हम लेटर यूजर करना जाते हैं उस पान फॉर्मेशन को तो हम यूजर कर है और हमारे पास सूपर कंप्यूटर है नेक्स्ट इस डेटा एंड इन्फॉर्मेशन जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे पास डेटा सिंबल रॉ फैक्ट एंड फिगर्स हैं जिसका कोई मीनिंग नहीं होता इमेज नंबर टेक्स्ट वीडियो आडियो इस तरह कि जो है वो हमा को प्रॉसस करके उसको मिनिंग फॉल बनाया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं इन्फॉर्मेशन जैसे इस डायग्राम में डेटा एजा जो है वो नंबर लिये गये हैं किसी स्टूडेंट के कुछ मार्क्स हैं सब्जोग्स हैं नंबर हैं फिर उनको प्रॉपरली प्रॉस किया गया है और उसके बाद जो है वो एक स्टूडेंट का ग्रेट सर्टिफिकेट बनाया गया है एड्वांटेजिस ऑफ यूजिंग कम्प्यूटर के ऐसे क्या फवाइद हैं कैसे क्या ऐसे बैनिफिट्स और एड्वांटेजिस हैं जिनको हम जिनकी वज़े से हम कम्प् की speed है speed is an most important characteristics of computer the computer can perform billions of calculation in a fraction of second ठीक है के एक second से भी कम time में वो आपके billions of calculations perform कर सकता है यह जहां पर एक question दिया गया है जिसको कोई भी normal इनसान solve करने के लिए कुछ minutes लाजमी लगाएगा लेकिन computer इसको within a no second solve कर लेका next advantage है हमारे पास accuracy accuracy means की error free result generate करेगा computer is accurate and never makes mistake in the above example there are chance that the student can make errors while solving it but a computer never does so हो सकता है chance है कि कोई भी student इसको solve करे तो mistakes करेगा लेकिन जब आप computer से question करवाओगे तो वो speedy होने के साथ साथ error free result generate करेगा computer सिर्फ उसी वक्त wrong result show करेगा जब आप उसको instructions गलत दोगे next advantage is diligence means कि अगर आप computer को कोई भी काम time and again देते हो कि वो उसको repeatedly करे तो computer की ये खासियत है कि computer जो है वो बोर नहीं होता कभी ठकता नहीं है a computer never gets tired or bored next advantage of computer is storage computers have large storage capacity a computer can store very large amount of data a large building is required to store thousands of books लेकिन यही thousands of books अगर हमने computer में रखनी है तो easily इसकी memory में store की जा सकती है last advantage of computer is versatility versatility is the key benefit of using computer a user can perform variety of tasks like drawing pictures, writing stories, watching movies and playing games एक वक्त में आप computer पे बहुत सारे काम कर सकते हो variety of tasks जो है वो आप यहां पे perform कर सकते हैं component of a computer there are two component of computers hardware and software hardware and software एक दूसरे के लिए इस तरह से लाजमी है जैसे human body और human soul जैसे ही soul human body से निकलती है तो वो इंसान dead हो जाता है इसी तरह से software जब किसी hardware में नहीं होगा तो वो उसी तरह से dead होगा hardware is like a human body and software is like human soul hardware are the physical part of the computer that we can see and touch this indicate input and output as well as the system unit जितने भी physical parts होंगे हम उनको कहेंगे hardware computer के वो parts जिनको हम देख सकते हैं चू सकते हैं hardware कहलाते हैं इसमें system unit, mouse, keyboard, speaker, printer, scanner वगेरा आएगा software a computer cannot perform a task without hardware alone it needs software too कोई भी computer software के बगेर कोई भी task perform नहीं कर सकता software हमारे पास क्या है हिदायात का ऐसा मजमूआ है जो computer को बताती है what to do software is a set of instructions given to the computer to perform the specific task कोई भी काम जो computer perform करता है उसमें software होता है जो उसे बताता है कि कोई खास काम किस अंदाज में करना है for example the games we play and the programs we run on the computer like Microsoft Word, Microsoft Paint, Windows XP, ATCR software next हम quickly review कर लेते हैं कि hardware और software में differences क्या है hardware refer to all physical part of computer that we can see and touch software is a set of instructions given to the computer to perform a specific task hardware ऐसे parts हैं उसके जिनको हम देख भी सकते हैं और छू सकते हैं software ऐसी instructions हैं जो किसी भी काम के लिए computer को perform की जाती हैं कि वो task कैसे perform करना है hardware is like a human body and software is like a human soul examples में देखते हैं हमारे पास hardware की examples हैं monitor, keyboard, mouse, printer, system unit, scanner, motherboard, speaker वगेरा software की हमारे पास example हैं windows, ms word, ms paint, media player, internet वगेरा next is input devices devices that are used to enter the data in the computer as called input devices इसमें हमारे पास keyboard, mouse, microphone, scanner और digital camera आ जाता है so first हमारे पास input device है keyboard जिसको हम detail में पढ़ने जा रहे हैं keyboard is the most commonly used input device it allows the user to type alphabets, numbers, symbols into the computer इसकी मदद से हम जो commonly text होता है वो हम enter करेंगे जिसमें numbers होंगे, alphabets होंगे, कुछ symbols वगेरा होंगे it has small buttons called keys जिसके उपर button बने वे हम उनको कहते हैं keys keys are laid out of qwerty pattern qwerty इसको qwerty भी बोल सकते हैं यह एक ऐसे pattern में होता है कि जिसकी जो है start होता है qwerty से are the top left of the keyboard a standard keyboard can be divided into following section function keys, alphanumeric keys, numeric keypad, cursor control और navigation keys function keys, keyboard के बिल्कुल top पे जो आपको keys नजर आती है f1, 2, 3, up to 1, f12 तक यह function keys होती है और जो हम software यूज कर रहे है उसकी base pain का purpose होता है जैसे आप windows में f1 की press करते हैं तो help screen शो हो जाती है alphanumeric keys, alphanumeric keys हमारे पास collection of letter है numbers, punctuation, different punctuation जैसे यूज होती है full stop, comma, question mark, etc these sections are include some special keys इसमें कुछ special keys होंगी जैसे tab है, caps log है, backspace है, enter key है, shift है, control है, alt key यह ऐसी special keys हैं जो combination key के तौर पे जूज जोती हैं and the mathematical operators cursor control or navigation keys cursor control keys consist of arrow keys, insert key, delete key, home and page up and page down keys these keys are used to move the cursor within the text आपने टेक्स्ट में जहां भी move करना हो cursor को आप यह की यूज कर सकते हैं important keys and their function तो हमर पास पहली key है, tab key जैसे कि हम जानते है, space बार हम यूज करते हैं, एक space के लिए एक character की space के लिए इसी तरह tab यूज होती है जब आप six या eight character की space जा रहे हो तो उसके लिए हम जो है वो tab key use करते हैं next is delete key delete key is used to erase the letter or number typed incorrectly delete हम delete करने के लिए use करते हैं उसके बाद है escape key कोई भी process अभी चल रहा हो उसको terminate करने के लिए हम escape key use करते हैं end key, जब आप end key press करेंगे तो वो आपको cursor के बिलकुल line के end पे या screen के end पे ले जाएगा control and alt these keys do not work on their own यह अलैदा यूज नहीं होती है यह combination keys के लाती हैं और इनको combination के साथ यूज किया जाता है मिसाल के तोर पर control plus o करेंगे तो कोई भी new file open हो जाएगी इसी तरह art plus f4 करेंगे तो कोई भी program window यह जो है वो हमरे पास close कर देगा उसके बाद है हमारे पास backspace key is used to erase a letter or number on the left of the cursor left पे जो है हम कोई भी एक letter delete करने के लिए या erase करने के लिए use करेंगे next है हमारे पास enter key enter key के दो use हैं या तो new line के लिए और या तो हमने कोई command execute करवानी हो तो उसके लिए enter key press करते हैं next हमारे पास है shift key shift keys are used to type a capital letter or to type any symbol